आज हम लोग डिस्कस करेंगे वेनस शुक्र retrograde के बारे में। अगर आप लोग को नहीं पता है retrograde का क्या मतलब है तो आप आई आइकन पे क्लिक करके ये वीडियो देखिए, क्योंकि इस शुक्र के retrograde वाले वीडियो को देखने से पहले अगर आप नहीं समझते हैं कि retrograde का क्या मतलब है तो ये आपको थोड़ा सा मतलब डिफ़िकल्टीज होगा समझने में एग्जैक्ट। तो आप मैं हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप पहले वो वीडियो को समझें कि retrograde क्या होता है। तो शुक्र, शुक्र जो है शादी के बारे में बताता है, शुक्र जो है प्यार के बारे में बताता है, शुक्र इन जनरल जो है सिस्टर को भी बताता है, वाइफ को भी बताता है, और शुक्र जो है हम लोगों का प्यार को एक्सप्रेस करने के तरीका को भी बताता है। तो अगर शुक्र retrograde होता है तो क्या होता है, चलिए देखते हैं आगे। हेलो एवरीवन, तो आज डिस्कस करूंगा retrograde प्लैनेट वेनस के ऊपर। तो वेनस का इससे पहले मैंने वीडियो बनाया हुआ था retrograde प्लैनेट के ऊपर, तो अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो वो आई आइकन पे इस कॉर्नर पे आप जा करके देख सकते हैं, आ, तो आपको पता चलेगा retrograde प्लैनेट कैसे होता है और उसका क्या मतलब होता है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो मैंने retrograde planets के बारे में बोला था। तो वेनस जो है अगर हम लोग देखें तो इनवर्ड जर्नी, इसका मतलब ये है कि वेनस जो होता है वो क्या होता है। तो वेनस जो बेसिकली एक्सप्रेशन होता है लव का। तो जैसे इस अगर आप retrograde होगा तो ऐसे ब्रैकेट में आर लिखा रहेगा, जैसे मरकरी retrograde है, वेनस आर है तो retrograde है, विदाउट आर है तो डायरेक्ट है। तो इसी तरह से किसी भी सॉफ्टवेयर में लिखा रहता है या किसी तरह से हाईलाइट रहता है कि ये retrograde है। तो इसका मतलब है कि इनवर्ड जर्नी अगर मैं कहता हूं तो वेनस का काम है प्यार, एक्सप्रेशन, लव। तो जिसका Venus retrograde होता है उसको अपना लव एक्सप्रेस करने में बहुत डिफिकल्ट होता है, क्योंकि अब जो उसका एनर्जी है वो आउटसाइड नहीं जा करके वो इनवर्ड्स होता है, तो वो अपने प्यार को अच्छे से इजहार नहीं कर सकते, एक्सप्रेस नहीं कर पाते। तो ये चीज है। दूसरा इंस्टेबिलिटी, कंफ्यूजन। तो वेनस अगर retrograde है तो जो वेनस रिलेटेड चीज है जैसे मैरिज, और वेनस ऑल्सो रिप्रेजेंट मनी। तो वेनस दो चीज रिप्रेजेंट करता है, एक मैरिज रिप्रेजेंट करता है और एक मनी जो है, और भी बहुत चीज रिप्रेजेंट करता है, लेकिन ये दो जो है हम लोग के लाइफ के इवेंट्स हैं मेजरली जो कि इम्पैक्ट करता है। तो उसमें इंस्टेबिलिटी और कंफ्यूजन क्रिएट करता है, वो अस्थाई जल्दी रहने नहीं देता है, मतलब कुछ ना कुछ ups and down ups and down लगा रहता है या कंफ्यूजन बना रहता है, वो क्लैरिटी नहीं आने देता। अवे फ्रॉम होम बहुत ज्यादा चांसेस है कि Venus retrograde है तो जो पैसा है वो घर से दूर आएगा, या जो वेनस रिप्रेजेंट स्पाउस, ठीक है, तो वाइफ जो है वो अपने घर से दूर पली बड़ी होगी। ओके, क्योंकि स्पाउस जो है ये वेनस ऑल्सो रिप्रेजेंट सिस्टर, तो कोई सिस्टर जो है वो घर से दूर ही जाके उनका ग्रोथ होगा, मतलब पलना बढ़ना, ग्रोथ, अचीवमेंट लाइफ का वो घर से दूर ही होगा। अगर कोई प्लानेट retrograde है तो वो अपना रिजल्ट प्रीवियस हाउस में भी 50% देता है। तो अगर वेनस यहाँ पर है तो वो अपना रिजल्ट इस हाउस में भी 50% देता है, इस हाउस में भी 50% देता है, तो वो दो हाउस को इम्पैक्ट करता है। ये जो है स्ट्रॉन्ग रिजल्ट देता है वेनस। तो वेनस जो है स्ट्रॉन्ग रिजल्ट देता है, कहने का मतलब कि अगर ये retrograde है तो ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट देता है। तो अगर ये पॉजिटिव है तो स्ट्रांगली पॉजिटिव देगा, अगर ये निगेटिव है तो स्ट्रांगली निगेटिव रिजल्ट देगा। Creating delays in life events, तो जो भी इवेंट्स हैं रिलेटेड टू वेनस, जैसे मैरिज हो गया, पैसा हो गया, स्पाउस है, तो ये सबसे जो इवेंट्स है उसमें कुछ ना कुछ थोड़ा सा डिले या फिर ऑब्स्टेकल्स कह सकते हैं, ये आता है बिकॉज ऑफ द retrograde, क्योंकि ये वो स्टेबल नहीं है, पीछे चलता जा रहा है। Exalted retrograde planet behaves like debilitated and vice versa. तो अगर जैसा कि वेनस देख रहे हैं पाइसेस में, तो है ये एग्जॉल्टेड, लेकिन अगर ये retrograde हो जाएगा तो ये एग्जॉल्टेड जैसा नहीं बल्कि डेबिलिएटेड जैसा बिहेव करने लगता है। वाइस वर्सा अगर वेनस यहाँ पे रहता जो कि डेबिलिएटेड था, अगर retrograde है तो ये एग्जॉल्टेड जैसा बिहेव करने लगता है बिकॉज ऑफ रेट्रोग्रेशन। तो कुल मिला के ये है कि अगर वेनस जो है retrograde रहता है तो उसके रिजल्ट्स जो हैं वो थोड़े से स्टेबल नहीं रहते हैं। बंदा प्यार का जो इजहार है, एक्सप्रेशन जो है, लव अगर अपोजिट को जताना जिसको कहते हैं ना, प्यार जताना, वो अच्छे से नहीं कर पाता है, वो अच्छे से एक्सप्रेस नहीं कर पाता है अपने प्यार को। तो लोगों को लगता है कि इवन तो वो प्यार करता है, वो फिर भी अच्छे से इजहार नहीं कर पाता या बता नहीं पाता उस चीज को। तो कहीं ना कहीं वेनस रिलेटेड जो है ये रिलेशनशिप को बताता है अपोजिट सेक्स से, तो उसमें डिस्टरबेंस क्रिएट करने की कोशिश करता है। जैसा कि आपको पता है कोई भी टाइप का डिस्टरबेंस है तो उसका जो अगर बृहस्पति की दृष्टि पड़ती है उसके ऊपर, जुपिटर अगर किसी तरह से देख रहा है, तो उस चीज को वो कहीं ना कहीं कंट्रोल करने की कोशिश करता है। तो ये था Venus retrograde के ऊपर। अगले वीडियो में हम लोग आएंगे किसी और प्लानिट के रेट्रोग्रेशन के रिजल्ट के ऊपर। तब तक के लिए थैंक यू।
तो ये था मेरा एनालिसिस Venus retrograde, शुक्र retrograde वक्री के बारे में। अगर आपको कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या फिर अगर आप एस्ट्रोलॉजी न्यूमरोलॉजी सीखना चाहते हैं या आप मेरा सॉफ्टवेयर लेना चाहते हैं तो आप मुझे ईमेल कीजिए या व्हाट्सएप कीजिए, नंबर नीचे डिस्प्ले हो रहा होगा। सो थैंक यू. और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब बिलो और स्मॉल यूट्यूब टाइनी आइकन। मैं इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी अवेलेबल हूँ। इंस्टाग्राम पे मैं 30 सेकंड्स का रील बना करके डालता हूँ, जिसमें मैं बहुत छोटे छोटे टिप्स देता हूँ एस्ट्रोलॉजी रिलेटेड और न्यूमरोलॉजी रिलेटेड। तो अगर आप वहाँ भी मुझे फॉलो कर सकते हैं और फेसबुक पे भी मैं बहुत सारे पोस्ट डालते रहता हूँ। सो थैंक यू, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।